सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। तुर्की में 609 साल पुरानी इस मस्जिद को डैम के पानी में डूबने से बचाने के लिए पांच किलोमीटर दूर शिफ्ट किया गया है। करीब 1700 टन वजन की इर रिज्क मस्जिद यानी Er-Rizk Mosque को हसन-कैफ शहर से तिगरिस के इलाके में शिफ्ट किया गया। दरअसल हसन-कैफ में इलिसु बांध बनाया जा रहा है, जिसके कारण ये पूरा क्षेत्र पानी में डूब जाएगा। इस मस्जिद का निर्माण 1409 में एबु मेफा-हिर ने किया था। हसन-कैफ की इस सबसे बड़ी मस्जिद को राज्य हाइड्रोलिक वर्कर्स और सांस्कृतिक संपदा एवं संग्रहालय के जनरल डायरेक्टरेट की देखरेख में इसे टिग्रीस नदी के किनारे ले जाया गया। इस मस्जिद को कई टुकड़ों में एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया गया और तिगरिस इलाके में इसे एक बार फिर जोड़ा गया। बताया जा रहा है कि इलिसु बांध बनाए जाने की वजह से 12,000 साल पुराना शहर पानी में डूब जाएगा। इलिसु बांध बनाए जाने के बाद से 80,000 से अधिक लोग अपना घर छोड़ चुके हैं। दक्षिणी तुर्की में टिग्रिस नदी के तट पर बसा ये शहर मेसोपोटामिया की सबसे पुरानी बस्तियों में एक है। इलिसु बांध के जरिए बिजली उत्पादन किया जाएगा। ये बांध तुर्की का चौथा सबसे बड़ा बांध होगा। बताया जाता है कि इस बांध को बनाने को लेकर पिछले काफी समय से विवाद चल रहा था। बांध के चलते खतरे में पड़ चुके इस प्राचीन शहर को बचाने के लिए काफी विरोध हो रहा था। इसी विरोध को देखते हुए अब बांध बन जाने के बाद इस मस्जिद के अलावा शहर की अन्य ऐतिहासिक धरोहरों को भी शहर से बाहर किसी सुरक्षित जगह पर ले जाने की तैयारी चल रही है। बताया जा रहा है कि आरती कुलू हमाम यानी स्नान घर, सुल्तान सुलेमान कोक मस्जिद, इमाम अब्दुल्ला जाविया, जैनल अबिदीन मौसुलम और अयूबी मस्जिद को भी दूसरी जगह पर शिफ्ट किए जाने की तैयारी तेज कर दी गई है। Don't forget to like, share and comment.